मैं Rajendra sir, Vikas coaching Rasra Ballia. बच्चों आज का टॉपिक है सेल का आंतरिक प्रतिरोध यानी internal resistance of a cell. बच्चा रेजिस्टेंस ऑफ ए सेल क्या होता है यानी आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है सेल का, उसी को आज को हम लोगों को जानना है। तो पहले जान लो बच्चा कि सेल होता क्या, बनता कैसा है। तो देखिए ध्यान दें यहाँ पर बच्चा, सेल के लिए एक घोल तैयार किया जाता है जिस घोल को हम कहते हैं वैद्युत अपघट्य, और इसमें दो छड़ होता है बेटा, इसके अंदर दो छड़ होता है, एक छड़ है धन और दूसरा है ऋण। इसका हम नाम देते हैं बच्चा धन वाले छड़ को एनोड और इसको देते हैं कैथोड, कैथोड छड़ है, ठीक है ना। तो दो छड़, क्योंकि जब सेल हम बनाते हैं तो सेल के लिए दो छड़ होता है, इसी छड़ का हम नाम देते हैं इलेक्ट्रोड, जो पीछे हम लोग पढ़ करके आए हैं। तो एक छड़ है धनात्मक छड़ जिसे हम एनोड कहेंगे, दूसरा छड़ क्या है ऋणात्मक जिसे हम क्या कहेंगे कैथोड कहेंगे। और यह दोनों छड़ एक घोल में डूबा होता है बच्चा, इस घोल का नाम देते हैं वैद्युत अपघट्य, वैद्युत अपघट्य। तो इस घोल का नाम क्या है बच्चा, वैद्युत अपघट्य घोल, ठीक है ना, विलयन ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से एक सेल का निर्माण होता है। एक सेल के निर्माण में दो छड़ है जिसे हम इलेक्ट्रोड कहते हैं। इसकी खूबी होती है वैद्युत अपघट्य का बच्चा कि एक छड़ के ऊपर धन आवेश जबकि दूसरे छड़ पर ऋण आवेश इकट्ठा होने लगता है। आज जब हम इसको किसी सुचालक तार से जोड़ देते हैं तो धारा धन प्लेट से ऋण प्लेट की तरफ बहने लगती है। तो सेल का निरूपण कैसे होता है पहले उसको जानो बेटा। तो ये देखो तुम्हारा सेल का निरूपण, एक ये प्लेट धनात्मक हो गया और ये ऋणात्मक हो गया, तो ये सेल का निर्माण ऐसे दिखाया जाता है, ठीक है। तो ये सेल का निर्माण हो गया। अब सेल जब बनता है तो उसके लिए मैंने बताया कि दो छड़ की ज़रूरत होती है। वैद्युत अपघट्य होता है, वैद्युत अपघट्य के अंदर ऐसा गुण होता है कि एक छड़ पर धन आवेश जबकि दूसरे छड़ पर ऋण आवेश इकट्ठा होने लगता है, ठीक है। अब हम यहाँ से बात करेंगे बैटरी सेल की। तो सेल का निरूपण ऐसे किया जाता है। बैटरी अगर है तो उसके लिए तो ध्यान रखेंगे, बस मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करा देना चाहता हूँ कि ऐसे इसको बैटरी बनाया जाता है, ऐसे करके, ठीक है ना। तो ये धन सिरा होता है, ये ऋण सिरा होता है। ऋण सिरा दूसरे वाले के धन सिरे से जुड़ा होता है, ऋण फिर दूसरे धन से, तो इस प्रकार से। तो अच्छा, इसका जो नाम हम देते हैं यह नाम होता है इसका, क्योंकि सेलों को जब जोड़ करके बनाया जाता है, दो या दो से अधिक सेलों को जब जोड़ दिया जाता है तो उसका नाम होता है बैटरी, तो याद रखेंगे। और ये आपका क्या है, सेल है। सेल हम बनाते क्यों हैं? सेल हम इसलिए बनाते हैं कि किसी परिपथ में हम धारा को भेज सकें। तो परिपथ में धारा भेजने का जो काम करेगा वो क्या करेगा, सेल। या अधिक मजबूती वाला धारा भेजना है तो कई सेलों को जोड़ देते हैं, तो क्या नाम देते हैं, बैटरी। अब हम यहाँ से आपको आंतरिक प्रतिरोध बताने जा रहे हैं सेल का, ठीक है। तो इस बैटरी वाले से कोई मतलब नहीं है, सेल से हमारा काम चल जाएगा। आगे हम चल करके संयोजन करेंगे तो जानेंगे इसको। तो अच्छा, सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है, तो ध्यान दीजिए। तो जब हम किसी सेल के एक छड़ को दूसरे छड़ से, यानी धन प्लेट को ऋण प्लेट से जोड़ देते हैं, तो अच्छा मान लो कि यहाँ पर इसका हम एक बल्ब लगा देते हैं, ठीक है, और ला करके सिरे से जोड़ देते हैं। तो ध्यान देना, अब यह धन प्लेट से ऋण प्लेट की तरफ धारा बहने लगती है, ठीक है, धन प्लेट से ऋण प्लेट की तरफ धारा। यहाँ पर हमने क्या लगा रखा है, प्रतिरोध लगा रखा है। तो जैसे ही हम किसी सुचालक तार से जोड़ देते हैं तो धारा का प्रवाह होने लगता है। तो ये क्लियर हो गया। तो अब जो है धारा का प्रवाह होने लगता है, तो इसमें एक बात आती है कि आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है। तो हम जानते हैं कि जब भी किसी चालक तार में वैद्युत धारा का प्रवाह किया जाता है तो चालक तार के अंदर इलेक्ट्रॉनों को चलने से रोकने का काम होता है धन आयनों के कारण, यानी इलेक्ट्रॉन के यानी आवेश के चलने के मार्ग में अवरोध उत्पन्न होता है, तो किसी चालक तार का बाह्य प्रतिरोध कहलाता है। लेकिन यहाँ जरा विचार कीजिए बच्चा, यहाँ पर आपका परिपथ अभी पूरा नहीं हुआ है, परिपथ आपका पूरा नहीं हुआ है, क्योंकि परिपथ के लिए आपका संबंध होना चाहिए। तो ध्यान दीजिए, यहाँ से धारा चला, चल करके यह इस मार्ग से होते हुए यहाँ तक पहुँचा, तो ये धन प्लेट से कहाँ चल रहा, ऋण प्लेट की तरफ। लेकिन ध्यान दीजिए अभी भी जो है इसका मार्ग पूरा नहीं हुआ है। मार्ग तब पूरा होगा जब इस प्लेट का संबंध इस प्रकार से किया जाएगा, मतलब घोल जो होगा अब ऋण प्लेट से घोल के अंदर जो धारा बहेगी, क्योंकि यहाँ धारा बह रहा है बेटा, यह धारा की दिशा किधर है देखिए यहाँ पर, अब इस धारा की दिशा इधर से इधर है, यानी ये इधर ऋण प्लेट है और इधर कौन सा प्लेट है, धन प्लेट है। तो ये ऋण प्लेट से किधर बह रही है धारा, धन प्लेट की तरफ बह रही है। कहाँ बह रही है, तो वैद्युत अपघट्य, माने वैद्युत अपघट्य क्या है, घोल है। तो घोल के अंदर धारा जो है ऋण प्लेट से धन प्लेट की ओर बह रही है, जबकि यह बाहर जो है घोल से बाहर जो इलेक्ट्रोडों को जोड़ा गया है तो यहाँ धन प्लेट से ऋण प्लेट की तरफ बह रही है। तो जिस प्रकार से हमारा कि कोई तार जो है किसी आवेश प्रवाह को क्या करता है, रोकता है, चलने नहीं देता है, उसी तरीके से घोल भी जो है एक सिरे से दूसरे सिरे तक, यानी घोल के अंदर जो धारा बह रही है वो ऋण प्लेट से कहाँ बह रही है, धन प्लेट की तरफ बह रही है। तो अब जरा सा ध्यान दे करके देखें कि यह जैसे चालक तार प्रतिरोध लगाता है, धारा को बहने के लिए मार्ग में नहीं बहने देता है, ठीक उसी तरीके से यह सेल के भीतर घोल भी जो है एक प्रतिरोध उत्पन्न करता है, जो ऋण प्लेट से धन प्लेट की ओर नहीं जाने देता है अवरोध उत्पन्न करता है। उसी को हम कहते हैं सेल का आंतरिक प्रतिरोध। इसे क्या कहते हैं? सेल का आंतरिक प्रतिरोध। बच्चा अब आपका परिभाषा बन करके निकला क्या कि जब हम किसी सेल के प्लेटों को तार से जोड़ देते हैं तो धारा धन प्लेट से ऋण प्लेट की तरफ बहने लगती है, किंतु घोल के भीतर यह धारा ऋण प्लेट से धन प्लेट की ओर, यानी वैद्युत अपघट्य घोल के भीतर धारा ऋण प्लेट से धन प्लेट की ओर बहने लगता है। जैसे चालक तार में प्रतिरोध उत्पन्न होता है, ठीक उसी तरीके से घोल के भीतर भी जो है प्रतिरोध उत्पन्न होता है। इसी घोल के भीतर आवेश के प्रवाह को रोकने का जो काम किया जाता है, वैद्युत धारा को आगे बढ़ने नहीं दिया जाता है, उसी को हम कहते हैं सेल का आंतरिक प्रतिरोध। क्लियर हो गया? तो हमने सीख लिया है सेल का आंतरिक प्रतिरोध। अच्छा, सेल का आंतरिक प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है, तो मैं यहाँ पर चित्र के माध्यम से ही बता देना चाहते हूँ। पहला कंडीशन देख लीजिए, लिख ही देते हैं, एक क्षण लगेगा, लिख देते हैं, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। पहला, अच्छा, सेल का आंतरिक प्रतिरोध जो होता है इन दोनों प्लेटों की दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है। अगर जितना ही हम इसको दूर बढ़ाएंगे तो उस सेल का आंतरिक प्रतिरोध उतना ही क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। नज़दीक करने से सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा, घट जाएगा। तो पहला क्या बच्चा, प्लेटों की दूरी के बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता है। तो मैं लिख देता हूं, प्लेटों के दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है, प्लेटों की दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है। प्लेटों की दूरी के अनुक्रमानुपाती मतलब अगर बच्चा प्लेटों की दूरी जितना ही हम बढ़ा देंगे तो आंतरिक प्रतिरोध का मान भी उतना ही क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पहला कंडीशन। दूसरा, जो प्लेट डूबा हुआ है घोल के अंदर, जितना ही घोल के अंदर ये डूबा होता है उतना ही आंतरिक प्रतिरोध कम होता है। यानी घोल में डूबे, यानी क्या बच्चा, घोल में डूबे प्लेटों के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। अच्छा, ये हमको याद रखना, घोल में डूबे प्लेटों के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती। तीसरा होता है पदार्थों की प्रकृति, यानी प्लेट किसका बना हुआ है उनके लिए निर्भर करता है, कौन सा प्लेट किस धातु का है, किस प्रकार का लिया गया है। तो ऐसे लिखेंगे बच्चा, प्लेटों की प्रकृति पर प्लेटों की प्रकृति पर निर्भर करता है, प्लेटों की प्रकृति पर निर्भर करता है। और चौथा बच्चा ये होता है कि यह वैद्युत अपघट्य जो घोल हम बना रखे हैं जितना ही गाढ़ा होगा, अर्थात इसकी सांद्रता जितना ही क्या होगी, अधिक होगी, तो याद रखिएगा उस स्थिति में सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध होगा उतना ही अधिक होगा। तो हम लिख देते हैं बच्चा, घोल के सांद्रता बढ़ने पर बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता है, आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो घोल के सांद्रता बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध का मान क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ये हो गया। चौथा ये, पांचवा ये जानेंगे बच्चा कि सेल को अगर लगातार हम क्या करते रहें, प्रयोग में लाते रहें, तो याद रखिएगा ये सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध होता है वो नियत नहीं रहता है। जितना हम देर तक इसका इस्तेमाल करते जाते हैं प्रतिरोध भी उसी हिसाब से क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। यानी सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है वह लगातार क्या होता है, चलाने पर प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता जाता है। यानी आंतरिक प्रतिरोध नियत नहीं रहता है, आंतरिक प्रतिरोध नियत नहीं होता है, नहीं होता है। अधिक प्रयोग में लाने पर, अधिक प्रयोग में लाने पर बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। तो ये हमको याद होना चाहिए पांच टॉपिक। पहला, प्लेटों की दूरी के अनुक्रमानुपाती। प्लेटों की दूरी को जितना ही हम दूर करेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध का मान बढ़ जाएगा, अगर नज़दीक करेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध का मान क्या होगा, घट जाएगा। पहला कंडीशन हो गया। दूसरा, घोल में डूबे प्लेटों के क्षेत्रफल की व्युत्क्रमानुपाती। अगर यह प्लेट जितना ही द्रव के भीतर डूबा रहेगा तो याद रखिएगा वह सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध होगा वो उतना ही क्या होगा, कम होगा। तो ये दूसरा टॉपिक क्लियर हो गया। तीसरा, प्लेटों की प्रकृति पर निर्भर करता है किस धातु का लिया गया है, ठीक है ना। ये जिंक लिए हैं, ये कॉपर लिए हैं कि क्या क्या लिए हैं, कौन कौन सी धातु है, तो उस हिसाब से ये काम करेगा। तो उसकी प्रकृति पर, यानी प्लेटों की जो प्रकृति है धातु जिस प्रकार का लिए है उसके ऊपर निर्भर करेगा कि प्रतिरोध बढ़ेगा कि प्रतिरोध घटेगा। और चौथा होता है घोल की सांद्रता बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध का मान क्या होता है, बढ़ जाता है। यानी घोल जितना हम गाढ़ा रखेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध मान क्या होगा, उतना ही क्या होगा, बढ़ जाएगा। आंतरिक प्रतिरोध और क्या होता है बच्चा, आंतरिक जो प्रतिरोध होता है नियत नहीं रहता है। अधिक प्रयोग को अगर सेल को लाया गया, लाने पर वो उसका प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ जाता है। ठीक है, अब हम यहाँ पर कुछ बात करने जा रहे हैं। ये हम लोगों ने जाना कि सेल क्या होता है और सेल का आंतरिक प्रतिरोध किन बातों पर निर्भर करता है, इसको जान लिया। अब जो काम की टॉपिक है उसके ऊपर हम चर्चा करने जा रहे हैं बेटा, और हम चित्र के माध्यम से समझेंगे, कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, तब जा कर के इसका हम अब जो है न्यूमेरिकल के लिए सूत्र लेकर के आएंगे और जान पाएंगे कि कैसे हल होगा। तो अब हम चित्र के माध्यम से पुनः देखेंगे।